Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी जो सुपर टेस्टी रेसिपी है ना, वो एक स्नैक्स बोल लीजिए, ब्रेकफास्ट रेसिपी बोल लीजिए। मैं तो एक्चुअली डिनर में भी खा सकती हूँ, इतनी ज़्यादा टेस्टी ये बनती है ना। तो आज हम बनाएंगे मूंग दाल का dhokla. जी हाँ, मूंग दाल dhokla यहाँ पे बनेगा। तो इसके लिए मैंने ना आ, मैंने थोड़ा सा देखो ज़्यादा बनाया है, आप एक एक कप के हिसाब से भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे दो कप मूंग दाल ली है, उसके साथ मैंने यहाँ पे लाइक थ्री फोर्थ कप जितना पोहा लिया है। अच्छे से दोनों को वॉश कर लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ सूजी। तो सूजी यहाँ पे मैंने एक कप ली है और इन सब चीज़ों को अच्छे से भिगोना है हमें। तो मैं भिगो रही हूँ यहाँ पे छाछ में। जी हाँ, हमें छाछ में इनको भिगोना है, क्योंकि छाछ जो है बाद में जब हम इसको फर्मेंट करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा सही रहता है। तो इसलिए छाछ में ही मैं इस इन सबको भिगो रही हूँ, पानी में बिल्कुल नहीं भिगोना है। तो अच्छे से सारी चीज़ों को कर देंगे मिक्स। और अभी इनको आराम से तीन से चार घंटे, आप तीन घंटे में भी हो जाता है वैसे, भिगो कर छोड़ देंगे ताकि जो हमारी मूंग दाल है वो अच्छे से भीग जाए, क्योंकि मूंग दाल का भीगना बहुत ज़रूरी है। बाकी पोहा और सूजी तो आपको पता ही है जल्दी ही गल जाते हैं, बट मूंग दाल जो है वो थोड़ा सा टाइम लेगी। तो अभी देखो मूंग दाल जो है वो अच्छे से गल गई है। तो अभी इन सबको हमें पीसना है। तो चलो मिक्सी निकाल लेते हैं और मिक्सी जार में इन सबको ले लेते हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके बैटर को मैं इसी छाछ के साथ ही ये अच्छे से पिस जाएंगे, एक्स्ट्रा पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे छाछ के साथ ही मैं इसको पीस दूंगी और बहुत ही एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे, मतलब जितना हो सकता है उतना आप फाइन पेस्ट इसका बना लो। और ये लीजिए हमारा जो पेस्ट है वो देखिए पिस रहा है बहुत अच्छे से। और अभी ना क्या करूँगी मैं इसके साथ ना हरी मिर्च और नींबू भी मैं यहीं पे इसमें ऐड कर दूँगी। तो दूसरे जो दूसरा जो सेक्शन मैं यहाँ पे ले रही हूँ उसमें मैं हरी मिर्च भी दे दूँगी साथ में। तो थोड़ा सा अगर मतलब आप पे डिपेंड करता है कितना आप तीखा लेना चाहते हो। मैं थोड़ी सी तीखी वाली यहाँ पे पाँच हरी मिर्च ले रही हूँ, साथ में एक चम्मच चीनी और दो चम्मच जितना मैं यहाँ पे नींबू का रस ले रही हूँ। और साथ में देखो बीज भी गिर गया, बीज नहीं पीसना है, बीज निकाल लेंगे हम। और इन सबको अच्छे से पीस लेंगे। तो पूरी जो मूंग दाल और पोहा सूजी हमारी है उन सबको हम इसी तरीके से पीस कर निकाल लेंगे। उसके बाद हम आगे की प्रोसेस इसमें करेंगे। तो यहाँ पे देखो सारा जो मेरा बैटर है वो बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हो कितना अच्छा ये बैटर पिसकर बना है। बिल्कुल मैंने पानी का यूज़ नहीं करा है, जो छाछ में ये भीगा हुआ था वही मैंने यूज़ करा है और इसको अच्छे से मतलब पीस लिया है और बिल्कुल भी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब इसमें हम डालेंगे सीजनिंग। तो यहाँ पे नमक मैं ऐड कर रही हूँ, तो अच्छे से नमक इसमें थोड़ा सा you know नमक में कमी नहीं होनी चाहिए क्योंकि कम नमक कभी भी अच्छा नहीं लगता है, बहुत ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, बैलेंस्ड होना चाहिए। तो आप घोल जब बना रहे हो ना तो घोल को थोड़ा सा ऐसे चख लेना, आपका पता चल जाएगा। उसके साथ ही यहाँ पे देखो लाल मिर्च का पाउडर और हल्दी पाउडर भी दिया है, कलर बहुत ही प्यारा आ जाएगा हल्दी से, तो येलोइश कलर इसमें आएगा। तो अभी इन सबको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और ये लीजिए हमारा बैटर जो है वो बिल्कुल रेडी है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ इनो और यहाँ पे नॉर्मल वाला fruit salt इनो मैं डाल रही हूँ, कोई भी फ्लेवर मैं इसमें नहीं दे रही हूँ। अभी इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स। आप चाहो तो थोड़ा थोड़ा बैटर करके उसमें भी इनो डाल सकते हो, मैं एक साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ। और देखो झाग आने लग गए हैं क्योंकि हमने छाछ जो है यूज़ करी थी उससे इनो बहुत जल्दी रिएक्ट कर रहा है और बहुत अच्छे से ये फर्मेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी मैं ले रही हूँ dhokla बनाने के लिए ये एक पैन, तो इसमें ही मैं एक्चुअली बनाती हूँ dhokla. और हमारा जो स्टीमर है वो भी मैंने रेडी कर लिया है, अच्छे से पानी जो है वो स्टीम हो रहा है। तो अभी इसमें मैंने ऑयल ग्रीस कर दिया है। साथ में मेरे पास ना कटोरियाँ भी हैं मेरे जो स्टीमर है उसके साथ ही इडली बनाने का, साथ में dhokla बनाने के लिए, और साथ ही ये कटोरियाँ भी आई हैं। तो मैंने सोचा कि चलो इनमें भी मैं थोड़ा थोड़ा बैटर डाल के बना लेती हूँ। तो अभी जो बैटर है वो हम इसमें पोर करते जाएंगे इस तरीके से। पूरा हमें पूरा फिल नहीं करना है, थोड़ा स्पेस रखना है ताकि जब हमारा जो dhokla है वो फूलेगा तो थोड़ा सा स्पेस उसको चाहिए। तो ऐसे ही जो कटोरियाँ हैं उनको भी हम फिल कर लेंगे। तो चलिए फटाफट से कटोरियों को भी इसी तरीके से थोड़ा-थोड़ा जगह छोड़ते हुए फिल कर लेंगे। थोड़ा मैंने इनको टैप भी करते जा रही हूँ साथ के साथ ही ताकि जो बबल्स हैं वो निकले। और अभी इनको हम प्लेस कर लेंगे हमारे स्टीमर के अंदर। तो ऐसा कुछ सेक्शन दे रखे हैं मेरे स्टीमर में, डबल सेक्शन वाला है वो, तो दोनों ही लेयर उसमें आ जाएंगी। और ये लीजिए कटोरियाँ भी बिल्कुल रेडी हैं हमारी स्टीम होने के लिए। तो अभी चलिए फटाफट इनको स्टीमर में रख देंगे और लाइक टेन टू फिफ्टीन मिनट्स लगेंगे इनको स्टीम होने में। और फिर आप बीच में चेक कर लेना अगर आपको लगता है कि you know check करने की ज़रूरत है तो। बाकी आप टेन टू फिफ्टीन मिनट्स इनको अच्छे से कुक होने दें। और बीच में चेक करेंगे तो अगर आपका चाकू या चम्मच जो भी इसमें आप दे रहे हो तो वो बिल्कुल क्लीन निकलना चाहिए। और अभी जब तक मेरा जो dhokla है वो स्टीम हो रहा था तब तक मैं बाकी बैटर को इडली वाले सांचे में डाल रही हूँ, क्योंकि ये भी रखा था मेरे पास, तो मैंने सोचा कि चलो वो जैसे ही निकलेगा मैं ये उसमें प्लेस कर दूँगी तो मेरे जो ढोकले हैं वो हाथों हाथ बन जाएंगे, क्योंकि गरम-गरम को एकदम से निकालना नहीं सही रहता है। थोड़ा सा you know जो स्टीम है वो निकलने देनी चाहिए। इसलिए मैंने जैसे ही इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रखा, बाकी इडलियाँ मैंने चढ़ा दी, वो भी इडली वाले dhokla बन जाएंगे। और यहाँ पे मेरे dhokla जो हैं वो बिल्कुल एकदम Spongy बनकर रेडी हुए। टेस्ट में इतने ज़बरदस्त बने थे। आप इसको एज it is भी खा सकते हो, बट हमको ना थोड़ा सा मतलब ये है कि dhokla जो हैं वो जूसी पसंद है, मतलब वो जो पानी होता है ना खट्टा खट्टा वाला, तो उसके लिए भी मैंने ना नींबू का पानी बना के रख लिया। मतलब नींबू में थोड़ा सा नमक और चीनी का घोल बना के रख लिया था, वो भी मैं इसमें डालने वाली हूँ। बट फ़िलहाल के लिए अभी तड़का बनाएंगे इसके लिए। तो ये देख सकते हो आप, मेरे जो स्पॉन्ज हैं वो बहुत ही अच्छे से बनकर रेडी हुए हैं। जाला बहुत अच्छा इसमें आया है। तो अभी इसको तो रखेंगे साइड में और अभी इसके लिए बनाते हैं फटाफट से तड़का। तो तड़के के लिए मैंने तेल यहाँ पे गरम कर लिया है। इसमें मैं डालूँगी राई, साथ में करी पत्ता, हरी मिर्च भी मैं दे रही हूँ क्योंकि हरी मिर्च ना dhokla के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, तो वो भी मैं फ्राई करने वाली हूँ। तो ये लीजिए, हरी मिर्च भी इसमें आ गई हैं, साथ में करी पत्ता और सफ़ेद वाले तिल मैं दे रही हूँ, बहुत ही सुंदर लगते हैं दिखने में और काफ़ी सही लगते हैं। तो अभी एक चम्मच सफ़ेद तिल इसमें दिए हैं और बस इनको थोड़ा-थोड़ा करके हम जो ये dhokla हैं इन पे पोर कर देंगे। अब जिनको ऐसे पसंद हैं आप इनको ऐसे भी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हो, बहुत ज़्यादा यम्मी लगते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने बोला कि हमको थोड़ा सा you know juicy पसंद है, इसलिए मैं थोड़ा पानी इसमें ऐड करने वाली हूँ। तो अभी इसको अच्छे से सारी जो dhokla हैं उन पे पोर कर देंगे। ये लीजिए, बिल्कुल हमारे जो dhokla हैं वो बनकर रेडी हैं। ये एक बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी वाला नाश्ता है, आप इसको कभी भी एंजॉय कर सकते हो। मुझे तो स्पेशली बहुत ज़्यादा पसंद है और लाइक कभी भी दे दो मुझे तो मैं तो खाने के लिए रेडी हूँ। मैं तो इनफैक्ट डिनर में भी इसको खा लेती हूँ। तो मुझे इसके साथ और कुछ नहीं चाहिए, मैं ऐसे ही भी खा सकती हूँ। और ये लीजिए, मैं तोड़कर आपको दिखाती हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत Spongy बना है। तो बस ये बिल्कुल रेडी है। आप इसको आ, बिल्कुल बनाकर देखें। और देखिए मेरी इडलियाँ भी बहुत अच्छे से स्टीम हो गई हैं। तो मैंने इस इन सबको ना एक बड़े बर्तन में इस तरीके से प्लेस कर दिया है। इडली भी नीचे dhokla हैं, ऊपर इडली हैं, तो सब कुछ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मैंने बनाया था तो एक बड़ी सी परात ली मैंने और उसमें सब प्लेस कर दिया। और अभी जो ये तड़का हमने बनाया था, सारा तड़का मैंने इस पर पोर करा। और जो तड़के वाला पैन था ना, उसी में मैं ये नींबू, चीनी और नमक का घोल इसमें दे रही हूँ और इसके अंदर पूरा मैं ये पानी डालकर थोड़ी देर के लिए रख दूँगी और फिर बस इसको एंजॉय करेंगे हमारे टेस्टी टेस्टी जूसी dhokla. तो आप भी ज़रूर इसको ट्राई करना और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि ऐसी ही yummy yummy tasty tasty recipes आप तक पहुँचती रहें। अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आप लोग बिल्कुल भी सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो मेरे चैनल को ग्रो कैसे मिलेगी और रेसिपीज़ कैसे बढ़ेंगी।